एक बार सभी उमिदों का तूटना भी जरूरी है पता तो चले ये दुनिया कायम किस पर है जिन्दिगी का एक उसूल याद रखना पहचान सबसे रखना लेकिन भरोसा सिर्फ खुद पर करना रिष्टों की कदर भी धन की तरह करना चाहिए दोनों को खोना आसान है लेकिन क अब तक जंदगी चाहिए हमें क्या मालूम था कि इश्ख होता क्या है बस एक तुम मिले और जंदगी मोहबत बन गई मैं एक हाथ से पूरी दुनिया से लड़ सकता हूं बस मेरे दूसरे हाथ में तेरा हाथ होना चाहिए क्योंने सजा मिलती है आपको मोहबत में आखिर आपने भी तो बहुत दिल तोड़े थे उस शक्स की खातिर मुझे सत्रंज बहुत पसंद है क्योंकि उसका एक नियम बहुत अच्छा है कि चाल कोई भी चले लेकिन अपना अपनों को नहीं मारता अरे अकेला चलना सीखलो ज़रूरी नहीं कि जो आज तुम्हारे साथ है वो कल भी तुम्हारे साथ रहे इंसान की कदर जरुवत पढ़ने पर ही होती है बिना कदर के तो हीरा भी तीजोरी में रखा रहता है वो अक्सर तुमसे कहते थे कि तुम उन्हें कभी छोड़कर तो नहीं जाओगे अपसोस इस बात का है कि काश तुमने भी ये सवाल उन से पूछा होता लोग कहते हैं कि दुप बहुत बुरा होता है हमेशा रुलाता है लेकिन हम कहते हैं कि दुख बहुत अच्छा होता है, हमेशा कोई सिखाता है, इनसान घर बदलता है, दोस्त बदलता है, रिश्टे बदलता है, फिर भी परिशान क्यों रहता है, चूंकि वो खुद को नहीं बदलता है ये जरूरी नहीं है कि आपके उम्र के हैं, जरूरी ये है कि आप किस उम्र की सोच रखते हो, जिंदगी में अच्छे लोगों की तलाश मत करो, आप खुद अच्छे बन जाओ, शायद आपसे मिलकर किसी की तलाश पूरी हो जाए, जिंदगी में कट नहीं आएं तो उदास म बढ़ते रहो जो लोग आपको पर्सनली नहीं जानते हैं उनकी बातों को भी पर्सनली मत लो गलतियों को हमेशा माफ किया जा सकता है यदि आप में हिम्मत है अपनी गलतियां सोईकार करने की स्वयम से लड़े बाहरी दुनिया से क्या लड़ना जो इंसान स्वयम पर विज प्राप्त कर लेता है बाते जोकों के साथ हवा में जल्द ही फैल जाती है जरा संभल के बोलना दोस्तों लोटती है तो रूप बदल कर आती है हमेशा संदेख करने वाले इंसान के लिए खुशी ना तो इस लोक में है ना कहीं और अफसोस के सिवा कुछ बसता नहीं मोहब कर जाता है वो मुझसे दूर रहकर खुश है और मैं उसे खुश देखने के लिए उससे दूर हूँ थोड़ा फासला वे रखना चाहिए हर रिष्टों के दर्मियार क्योंकि दो चीज़े नहीं भूलती है एक घाओ और दूसरा लगाओ किसी को अगर ज्यादा भाव दोग अब इनसे जाकर पूछों कि तूटे हुए पत्ते रंग भी नहीं बदले क्या